नमस्कार आप देख रहे हैं श्रेष्ट भारत और आपके साथ मैं हूँ गायत्री 2023 में मध्य प्रदेश विधानसभा चुनावों में कड़ी पराजय का दंश छेल चुकी कॉंग्रेस में गुटबाजी थमने का नाम ही नहीं ले रही है सोमवार को प्रदेश कॉंग्रेस कार्याले में ही पार्टी के दोनेता आपस में भिड़ पड़े नौबत हाता पाई तक पहुँच गई दरसल अनुसूचित जाती कॉंग्रेस प्रकोष्ट के अध्यक्ष प्रदीप अहिरवार और प्रदेश प्रवक्टा शेहर यार खान प्रदेश कॉंग्रेस कार्याले में थे बताय जाता है कि अहिरवार ने विधान सभा में मिली हार के लिए दिगविजे सिंग को सिम्मिदार ठहरा दिया शेहर यार खान जो की दिगविजे गुट से आते हैं भला वो ये कैसे सुन पाते उन्होंने अहिरवार को बाहरी बोल दिया अहिरवार को कमलनात समर्थ तक माना जाता है दोनों के बीच तू-तू-मै में इस्तिमाल हुए शब्द आपको सुना भी नहीं सकते दोनों के बीच हुई जड़ब कैमरे में रिकॉर्ड भी हो गए ऐसे में भाश्पा ने भी बिना देरी किये घटना पर बयान जारी कर दिया दरसल सालों से मध्य प्रदेश में कॉंग्रिस गुटों में बटी हुई है संगठन से लेकर टिकेट वितरं तक इसका प्रभाव देखा जा सकता है और अब जीतू पटवारी को प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने के बाद कॉंग्रिस में एक और गुट तयार हो गया है इन दोर में कॉंग्रिस का सूपणा साफ हो गया और अब आलम ये है कि कोई भी बड़ा नेता कॉंग्रिस की टिकेट पर इन दोर से चुनाव लड़ने से बचना चा रहा है इस्तीफों की जड़ी लगी हुई है सूमबार को प्रदेश कॉंग्रेश उपाध्यक्ष सत्पाल पलिया ने भी इस्तीफा दे दिया इस पूरे मुद्दे पर हमारे संबादाता अभिनव उपाध्याई ने कॉंग्रेस के प्रवेश प्रवक्ता राजकुमार उपाध्या से बाच्चीत की मद्य प्रदेश में कॉंग्रेस की जो दुर्दशा है वो अब किसी से छुपी नहीं है प्रदेश कॉंग्रेस कार्याले पर हमला हो रहा है प्रवक्ता पर दो बड़े नेता आपस में लड़ रहे हैं और इसके पीछे बजह बताई जा रही है कॉंग्रेस के भीतर की गुडवाजी इसको और बहतरी से समझने के लिए राजकुमार उपाध्याय जी हमारे साथ राजकुमार भाई सबसे पहले तो मैं कहूं कि यह प्रवक्ता पर हमला हुआ है कल कॉंग्रेस ऑफिस के अंदर आप भी साउधानी से रहना मतलब आगे क्या हो जाए देखिए कल जो गटना आमको पता चली है उसमें वह वह व्यक्तिगत मामला हो गया है कुछ उनका कि दो और कारवाई करेंगी उपादे जी यह जानना चाहूंगा मैं यह जो गुडबाजी के आरोप हैं आप पर आपकी पार्टी पर लग रहे हैं क्या निराधार है इमानदारी से बताईए का क्योंकि हम भी जानते हैं देख विजय ग्रूप अलग है कमलनाथ ग्रूप अलग है बड़वारी जी व्यक्तिगत कोई गुट के हिसाब से नहीं है वह मद्द्परदेस कांग्रेस का अधिक्ट और हर कांग्रेसी उनके व्यक्तिगत गुटका है उनका निजी गुटका है ऐसा बिलकुल मानना मेरा गलत है कि आप जो आरोप लग रहे हैं कि वह गुट का गु अधिक कांग्रेसी कार करता है उनसे फरेशान होकर यह आरूप लगाते रहते हैं चलिए आपकी इस बात को मान भी लेता हूं विपक्ष की बात को हम दरकिनार भी करने तो आपके पार्टी के नेताओं की बात को दरकिनार नहीं किया जा सकता विधान सभाचनाओ की जो में भारी तो नहीं पढ़ जाएगा विलकुल नहीं पढ़ेगी और लोकसभा में कांग्रेस का करता विलकुल जद्धो जहज से लगेगा और अभी लगातार हमारी लोकसभा समन्वल समीथी की बैठ के हो रही है प्रदेश कांग्रेस में वी लगातार हर संगटनों की लग हो रही है और अभी तीन तारीक से लगातार हमारी बैठ को का फिर कम चालू होगा जो दस तारीक तक चलेगा तो लोकसभा इसतर की तैयारियों को लेकर मद्धिप्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और सभी वरिष्ट नेता सामय ग्रूप से कांग्रेस के तत्पर रहेंगे और जो भी प्रत्याशी कांग्रेस लोकसभा के लिए हम लोगों के सामने लाएंगी हम सब लोग उसके साथ ख़ड़े होंगे बदो शुक्रिया सुना आपने राजकमार उपाद्याजी को जो की मद्धिप्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता है आरोपों पर इन्होंने पल्ला जाड़ लिया है जाहिर सी बात है जाड़ना तो पड़े गा ही लेकिन कहीं ने कहीं इनका ये भी दावा है कि लोग कॉंग्रेस नेता तो पार्टी का बचाफ करेंगे ही लेकिन कॉंग्रेस की गुटबाजी अब किसी से छुपी नहीं है एक तरफ जहां राहूल गांधी पार्टी को एक जुट करने के लिए पैदल यात्रा पर है तो वहीं दूसरी ओर कॉंग्रेस के नेता कारेकरता के लिए आप जरूर देखते रहें श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत